Friends, welcome back to my channel. और आज मैं आप लोगों के लिए आलू और पनीर के कटलेट की रेसिपी लेके आई हूँ। तो उसको बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए दोस्तों, रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के बॉयल्ड आलू लिए हैं, चार से पाँच, धनिया पत्ती, हरी मिर्च और थोड़ी सी मटर ली है, एक बड़ा प्याज उसको मैंने कट कर लिया है और मटर को थोड़ा सा दरदरा कर लिया है। अब मैं आलू में प्याज को डाल देती हूँ, मिक्स कर देती हूँ। उसके बाद मैं इसमें हरी मिर्च ऐड करूँगी। ये देखिए, मैंने हरी मिर्च डाल दी है। और इसके बाद मैं जो मेरे पास पनीर था वो मैंने पनीर ग्रेट करके आलूओं में डाल देती हूँ। तो ये देखिए, मैंने आलूओं में पनीर मिक्स कर दिया है। उसके बाद मैं एक छोटी कटोरी चावल का आटा ऐड करूँगी। इससे हमारे कटलेट थोड़े से कुरकुरे बनेंगे। और मैंने इसमें थोड़ा सा मटर ऐड किया है, मटर को हल्का दरदरा कर लिया है। धनिया पत्ती डाल दी है और वन टेबल स्पून चिली पाउडर डाल दिया है। अगर तीखा कम पसंद है तो आप इसको कम कर सकते हैं। और मैंने टेस्ट अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड किया है और थोड़ा सा मैं इसमें काला नमक ऐड करूँगी। ये देखिए, मैंने काला नमक ऐड कर दिया है और अब थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर ऐड करूँगी इसमें। ये मैंने काली मिर्च पाउडर डाल दिया है और अब मैं इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर डालूँगी। तो ये देखिए, मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर डाल दिया है और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, एक डो तैयार कर लेते हैं। और आपको जिस शेप में कटलेट बनाना है उस शेप का आप बना सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने गोल शेप में बनाया है और इधर मैंने बेसन का घोल तैयार किया है। मैंने थोड़ा सा बेसन लिया था और थोड़ा सा चावल का आटा। मैंने इसमें नमक टेस्ट अकॉर्डिंग, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और हींग डाल दिया है। इसका बढ़िया सा घोल रेडी कर लिया है। और मैंने ब्रेड क्रम्स लिए थे, उसकी कोटिंग कर दूँगी मैं। तो देखिए, कढ़ाई में तेल गर्म हो चुका है। मैंने एक एक करके कटलेट डाल दिए हैं और इनको दोनों तरफ से मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे, हाई नहीं करेंगे। लो फ्लेम पर हम इनको धीमा धीमे धीमे भूनेंगे गुलाबी होने तक। तो देखिए, हमारे कितने अच्छे से कटलेट सिक चुके हैं और अब मैं इनको निकाल देती हूँ। तो देखिए, हमारे पनीर और आलू के कटलेट बनकर तैयार हो चुके हैं, जो खाने में बहुत ही टेस्टी हैं। इनको बनाने में भी ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो दोस्तों, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, कमेंट्स करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें।